आज हम देखेंगे टेंथ क्लास का बहुत ही important topic calculation of mode. दो कॉलम्स आपको दिए रहेंगे, आपको मोड में कोई तीसरा कॉलम बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है, केवल आपको जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है ना, सबसे बड़ी वैल्यू जो है फ्रीक्वेंसी की वो देखना है। सबसे बड़ी वैल्यू है ट्वेंटी नाइन, ये आपका सर्कल बन गया। इसके ऊपर एफ जीरो, ये जो है वो एफ वन और इसके नीचे जो होगा वो एफ टू होगा। बहुत सिंपल है, जो सर्कल बना है, जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है वो आपकी एफ वन है, एफ वन से ऊपर एफ जीरो, एफ वन से नीचे एफ टू। अब आपका जो मोड है, मोड का फार्मूला होता है L one plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two और ब्रैकेट का मल्टीप्लाई बाई एच। बहुत सिंपल है। ये जो आपकी मॉडल क्लास है, इसमें जो छोटी वैल्यू है वो आपकी एल वन होगी यानी सिक्सटी, एफ वन की वैल्यू ट्वेंटी नाइन है, एफ जीरो की वैल्यू ट्वेंटी वन है, टू एफ वन यानी ट्वेंटी नाइन का double fifty eight minus F zero यानी twenty one minus F two यानी माइनस सेवनटीन और मल्टीप्लाई बाई एच। अब एच क्या होता है, इन दोनों के बीच का जो गैप है, जो डिफरेंस है यानी ट्वेंटी, वो आपका एच है। बहुत ही सिंपल है, ये हो गया sixty plus eight divided by fifty eight minus thirty eight, ये भी हो जाएगा ट्वेंटी, मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल, और बहुत सिंपल तरीके से विद इन नो टाइम आपका आंसर आ जाता है सिक्सटी एट। बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कोई प्रकार की प्रॉब्लम नहीं। आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए और फुल मार्क्स लीजिए। बेस्ट ऑफ लक। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।